शेहर गाज़ेबाद में दीनापुरी वार्ड नमबर आठ में शेतरवासियों ने गली जाम कर प्रदशिन किया उनका कहना है कि गली में जो सिविल बिच्छाई गई है उसमें लगबग दो महिने से गंदा पानी आ रहा है जिससे वार्ड वासी पानी की बूंद बूंद को तरस रही है महलेवासियों का कहना है कि हमने वार्ड पारशद से कहा तो उसने बताया कि नगर निगम ने यह टेंडर प्राइविट कमपनी को दे दिया है जिसमें वह सुनने को तयार नहीं उनका कहना है कि मैंने इसकी शिकायत सभी अधिकारियों को दी है और अभी तक किसी का कोई समाधान नहीं हुआ वार्ड वासियों का कहना है कि राजेंदर पारशद कोई गोड नहीं दे रहे इसमें सब लापरवाही बरत रही है वार्ड में गंदे पानी भरे होने की वज़े से खतरनाक बिमारिया एवं मच्छर पैदा हो रहे हैं जिससे बच्चे बिमारी से जूज रहे हैं जबकि विधायक और MP सब BJP के हैं गाजियाबाद से समाधा ता आस महम्मद की रिपॉर्ट दे दिया लेकिन जंता को देखना वार्ड मेंबर का काम है कुई कि वार्ड मेंबर जो होता है तो आपकस वहा पालिकावे समाधान नहीं है तो आपका कहना है कि वी जी पी राज में इसा नहीं है अपने आसपास की हर छोटी बड़ी खवर देखने के लिए हमारे चैनल M4U News को सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन दबाएं जिससे आपको सभी न्यूस प्राप्त हो सकें संपर्क सूत्र 844-565-7566